हेलो एब्रिवान स्वागत आप सभी का टोपर स्प्राइम चैनल में इस वीडियो में आजम करेंगे एकनोमिक्स के MCQ क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक जो इंपोर्टेंट बनते हैं वो सारे MCQ जो है इसमें हम कवर करेंगे इसके अलाव अगर आप हरियाना की किसी एक्जाम की तयारी कर रही हैं छाहे ग्राम सचेव का एक्जाम हूँ पुलीस हो पटवारी हूँ इन सब के लिए अगर आप मोग्टेस्ट खरीदना चाहते है तो परिक्षै अब पर खरीद सकती हैं वहाँ पर आपको जो भी मोग्ट केस्ट मिलेंगे वो नए पैटरन पर बेस्ट होंगे ठीक है और अगर आप हमारा टोपस 40 कोड यूज करेंगे तो आपको जो है 40% का ओफ उन पर जो है मिल जाएगा ओके चलिए शुरू करते हैं इसके साथ ही अगर questions आपको अच्छे लगे पसंद आए तो वीडियो को like जरूर करके जाये करें ठीक है चलिए देखिए question है generally a demand curve of commodity is एक वस्तू का जो मांग वक्र होता है कैसा होता है x-axis के parallel होता है y-axis के parallel होता है या slopping जो होती है वो downward होती है from left to right या upward होती है demand curve जो होती है commodity की तो देखिए generally जो demand curve होती है commodity की वो downward होती है downward slopping होती है ठीक है तो याद रखे demand curve are downward slopping तो third option जो होगा यहाँ पर correct हो जाएगा इसके साथ ही जिसमें बच्चे को HSC Crash Course की PDF चाहिए जिसमें हम यह सारी चीज़े करवा रहे हैं MCQ, NCRT वो जो है हमारा pack जो है खरीच सकते हैं link आपको registration का नीचे दिया गया है क्योंकि कुछ बच्चों को confusion है कि एक video की PDF जो हजार रुपे की है तो ऐसा नहीं है पूरा course जो है 1000 का है जिसमें आपको जितनी PDF आ चुकी है तीन जो है subject जिससे पहले हुए हैं और आगे भी जो होंगे तो 16-17 वीडियो जो है जरूर आएंगी तो उन सभी का जो है चार्ज 1000 रुपीज है एक PDF का चार्ज 1000 रुपीज नहीं है तो जिसको भी चाहिए वो जाकर जो है रेजिस्टर कर सकता है लिंक आपको दिया गया है description में चले देखे second question है the law of demand is not applicable when मांग का नियम कब लागु नहीं होता है देखे मांग का नियम क्या होता है law of demand क्या कहता है मांग का नियम वस्तु की कीमत और उसकी जो मांगी गई मात्रा है उसके बीच के relation को बताता है ठीक है अगर वस्तु की कीमत में अगर कोई change होता है तो उसकी जो मांगी गई मात्रा होगी उसमें भी प्रिवर्तन होगा तो मांग की नियम के नुसर क्या होता है कि वस्तु की कीमत और उसकी जो मात्रा मांगी गई है उसके बीच में विपरीत संबंद होता है means अगर वस्तु की कीमत में व्रिदी होगी तो उसकी मांग क्या होगी घटेगी ठीक है अगर वस्तु की कीमत कम होगी तो मांग क्या होगी? बढ़ जाएगी. तो विपरीत होता है ये. तो मांग का नियम कब लागू नहीं होता है? जब किसी चीज का फैशन बदल जाता है. अन्या वस्तूओं की कीमत बदल जाती है. वस्तू की गुणवत्ता में प्रिवर्तन होते हैं इन में से सभी. तो बिलक प्रभावित होती है, demand for any commodity is affected from utility, productivity, profitability or none of these, किसी वस्तु की मांग कब प्रभावित होती है, ये पूछा गया है, तो देखें किसी वस्तु की मांग जो है बहुत सारे जुकारक होते हैं इसको प्रभावित करने वाले जैसे वस्तु की कीमत होगी, उससे related वस्तु की कीमत होगी, या करीता की आए होगी, रूची होगी, वरियता, मतब जो हमने उपर पढ़ा, ठीके, वो प्रभावित करते हैं, तो इन में से कोई नहीं जो है सही हो जाएगा, ठीके, मतब इन में से कोई भी वस्तु की मांग को प्रभावित नहीं करता है, ओके अगला देखें, कोफी के मुल्य में व्रिद होने पर चाई की मांग क्या होगी, अगर जो प्राई से कोफी का, वो इनक्रीज हो जाए, तो टी की डिमांड क्या होगी, तो टी की डिमांड भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो यहाँ पर इनक्रीज जो है सही हो जाएगा, ठीके, क्योंकि जो प्रतिस थापन वस्तुयों होती हैं, उनकी कीमत और मांग में जो संबंद होता है, वो क्या होता है? पॉजिटिव होता है. ओके यानि कि अगर कोफी का मुल्य बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो टी की जो डेमान्ड है, वो भी क्या हो जाएगी? increase हो जाएगी ठीक है और अगर coffee की कीमत कम होगी तो चाई की मांग भी जो है कम हो जाएगी next है petrol के मुल्य में व्रिदी से car की मांग में क्या होगा due to increase in petrol the demand for car will अगर petrol की मुल्य में व्रिदी होगी तो car की demand घटेगी इस बार ठीक है यहाँ पर demand जो होगी car की वो decrease हो जाएगी तो second option correct हो जाएगा save के मुल्य में व्रिदी के कारण save की मांग में क्या होगी अगर save का मुल्य increase होगा तो उसकी demand जो होगी वो कम होगी तो सबसे पहले हमने वस्तु का नियम यही पढ़ा था अगर व्रिदी होगी तो मांग उसकी कम हो जाएगी तो यहाँ पर decrease सही हो जाएगा ओके चलिए next देखिए ओद्योगी की विकास के कारण मजदूरी की मांग में व्रिदी उधारन है increase is the demand for wages due to industrial development is an example of तो यह example है derived demand का यानि की व्यूत्पन मांग का ठीक है next है अल्प काल में डैश आधनों में कोई प्रिवर्तन नहीं होता in short period there is no change in factors तो कौन से factors में fixed factor में ठीक है fixed factor में ही कोई change नहीं होता है variable factors कौन से होते है variable factors हो होते हैं जिसकी मतलब change होते हैं जो during particular period of time वो हमारे variable factors होते हैं fixed में क्या रहेंगे कोई change नहीं आएगा आगे देखे modern economics have propounded the law of आधनीक अर्थ सास्त्र ने किस नियम को इजाद किया ओके देखें कौन कौन से ला थे increasing return decrease return और constant return उसके बाद जब modern economic आया तो इन तीनों ला को मिला कर एक ला बना दिया गया आधनीक अर्थ सास्त्री हुए उन्होंने उत्पत्ति के जो तीन नियम थे उनको मिला कर एक नया बन जो बनाया वो था variable proportional law of variable proportional तो यहाँ पर सही हो जाएगा fourth option ठीक है चलिए अगला दीखें in the dash change in all factor of production is possible सभी साधनों में कब प्रिवर्तन सब भव है किस period में? long period में ठीक है long period में जो है possible है change in all factors तो second option correct हो जाएगा अगला है ओके यहाँ पर एक फॉर्मूला दिया है total product by आएगा यहाँ पर इस तरीकी से कुल उत्पाद बटे प्रिवर्तिन सेल चादन की उका यहन की unit of variable factors तो यह किसका फॉर्मूला है total product का average product का marginal product का यह फिर annual product का total product upon unit of variable factors तो right answer हो जाएगा average product का formula है यह ओके नेक्स्ट है microeconomics यानि कि westi earth सास्तर किस का आध्यन है microeconomics में हम किस का आध्यन करते है national income national production particular firm या all of these microeconomics क्या होती है study of individuals ठीक है तो यहाँ पर जो right answer हो जाएगा microeconomics is the study of a particular firm third option जो है सही होगा अगला है निमन में से किस में नीजी एम सार्जनिक शेत्र का सहय अस्तितु होता है in which of the following that is co-existence of both private and public sector तो यह किस अर्थ्वेवस्ता में होता है मिश्रित अर्थ्वेवस्ता mixed economy में तो third option सही होगा mixed economy okay next देखिए the concept of production possibility curve is associated with उत्पादन संभावनवक्र क्या अउधारना किस से जुड़ी है Samuelson से okay which of the following is the example of service इन में से जो सेवा का अउधारन है work of doctors, work of teachers, work of lawyers या all तो all of these जो हैं क्या है example of services है which one is economic good in the following आर्थिक वस्तु बतानी इन में से television, हवा, सुरिय की रोशनी, नदी का पानी तो सिर्फ television जो है इसमें एक economic good है scarcity problem arises because our resources are, जो दुर्ग लबता की समश्या आती या अभाव जिसकों कहती है क्यों आती है, क्योंकि हमारे साधन क्या है क्योंकि हमारे साधन limited है, resource limited है तो सीमित है ठीक है, क्योंकि जो मनुष्य की आवशक्ताई है, वो बहुत जादा है, और साधन क्या है कम है, resource क्या है सीमित है, तो सीमित जो है सही हो जाएगी, अगला है किस परकार की एर्थवयवस्ता को मूल आर्थिक समश्याओं का सामना करना पड़ता है पुझिवादी, समाजवादी, मिस्रित या सभी तो कौन से टाइट की एकनोमी है जिसे फेस करनी पड़ते है basic economic problem, तो हर एक तरीके की एकनोमी में, तो fourth option सी हो जाएगा, every ठीक है next है सभी आर्थिक समश्याओं के कारण क्या है all economic problems are due to unlimited wants, limited means different priorities या all of these तो all economic problems are due to all of these यहाँ पर सही हो जाएगा ठीक है, एस सिमित इच्छा, सिमित साधन और different priorities next है निमन में से कौन धन की विशिष्टा है which one is the characteristics of wealth, utility, scarcity, exchangeability all of these, तो all of these सही हो जाएगा ठीक है, कौन-कौन से attribute होते है अगर हम देखें तो wealth के, utility है scarcity है, transferability है या exchangeability, यह मतलब यही है transferability, exchangeability सही है all of these जो है यहाँ पर correct हो जाएगा okay, next देखे what is the central problem of an economy अर्थ विवस्था की जो केंद्रिय समश्चा है वो क्या है, allocation of resource optimum use of resource economic development या none of these central problem जो है economy की वो क्या है, production of goods in service ठीक है, it's a distribution तो, wait या आप यह कह सकते हैं कि जो basic problem होती है four basic problem होती किसी भी economic की जो की arise होती है for the central problem of scarcity of resources ठीक है what to produce, how to produce और for whom to produce तो, यह main basic problem होती है किसी भी economic की तो, यहाँ पर जो right answer होजाएगा वो none of these होजाएगा इनमें से कोई नहीं ठीक है, अगला देखे the production possibility curve slope उत्पादन संभावना वक्र का डाल किस तरीके से गिरता है तो, production possibility curve यह right to left जाता है second option कर रही, सही हो जाएगा एक देश का अर्थिक विकास निर्बर करता है country development depends किस पर depend करता है capital resource, size of market, natural minds तो, all of these सही हो जाएगा the mean objective of a socialist economy एक समाजवादी अर्थिवस्ता का जो मूल उदेश्य है वो क्या होता है maximum social welfare यानि कि जादा से जादा लोग कल्यान हो उसमे उप बोगता व्यवार पढ़ा जाता है consumer behavior किस में study किया जाता है तो consumer behavior को study करते है micro economics में utility is measured by exchange of commodity, sale of commodity, by money and another of these तो प्योगिता कि माप जो है किस से माप जा सकती है मुद्रा के द्वारा तो by money जो है सही हो जाएगा गोसेन का प्रत्थम नियम क्या है which is the first law of गोसेन गोसेन के तीन लाए थी ठीके इसका जो पहला नियम है वो है law of demonizing marginal utility ये वाला और जो law of equi marginal utility है ये जो है इसका second law है ठीके और third law क्या है scarcity is a precondition for economic value तो यहाँ पर ये सही हो जाएगा अगला है law of equi marginal utility is propounded by तो अभी पता है मैंने ये क्या है गोसेन का लाए ठीके तो first option सही हो जाएगा गोसेन का ये second law है next है सिमान्त उप्योगिता की गन्ना हम कैसे करते है वी calculate marginal utility marginal utility कैसे निकाली जाती है tu यानि की total utility और by में होता है quantity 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 यानि की क्या हूँ तो यहां पे tu अपोन क्या हूँ जो है सही हो जाएगा right answer तो first option जो है correct होगा ओके चलिए अगला देखे उदार्सीन ता वक्र होता है indifference curve is convex to the origin, concave to the origin, both या all of these indifference curve indifference curve होता है convex to the origin okay convex to the origin first who gave the cardinal concept of utility उपयोगिता का गणना वाचक सिर्दान्थ जो था ये किस ने दिया था तो ये दिया था अलफर्ड मार्सल ने जिसने पहली बार डिसकस किया था theory of utility in the theory of valley okay तो उनकी जो उनका जो concept था utility का वो कैसा था cardinal okay अगला है एक उपभोगता के रूप में आप as a consumer you will maximize utility purchase more and more commodity reduce production cost and not like to purchase commodity क्या करेंगे एक उपभोगता के रूप में आप उपयोगिता को अधिक्तम करेंगे ठीक है उपयोगता है यानि की utility को बढ़ाएंगे तो first option सही होगा मांग के लिए होना क्या जरूरी है for demand it is essential willing for commodity, resource, will to spend all of these तो all of these जो है सही हो जाएगा जब किसी वस्तु के मुल्य में कमी आती है तब जब किसी वस्तु के मुल्य में अगर कमी आ रही है वहने price of commodity decrease जब price of commodity decrease हो रही है तो वहाँ पर demand भी क्या होगी demand भी demand increase हो जाएगी क्योंकि opposite में होता है मांग करीं तो demand increase हो जाएगी ठीक है जब कमी आएगी मुल्य में तो demand भाँ पर बढ़ जाएगी ओके आगे है Giffin Goods Giffin Goods आएगा है यहापर Giffin Goods दिया गया है यह Giffin Goods है ठीक है Giffin Goods is Giffin वस्तु किस प्रकार की होती है special, superior, normal या inferior तो Giffin वस्तु होती है necrist, inferior मांग और मुल्य में कैसे संबंद होता है The law of demand express The relationship between quantity demand and price of commodities ठीक है यही दिखाता है वस्तु की कीमत और मांगी गई मात्रा की बीच के संबंद को दर्शाता है तो first option सही हो जाएगा मांग का नियम नहीं लागू होता है अराम दायक वस्तुओं पर आवशक वस्तुओं पर तो मांग कानियम किस पर लागू नहीं होता है जो inferior goods होता है निमन कोटि की जो वस्तुओं होती है उन पर लागू नहीं होता है ठीक है आगे देखिए भारत में परतेक dash वर्श में गणना की जाती है तो भारत में परतेक 10 साल में गणना होती है तो 10 years सही हो जाएगा अगला है median divides the data in dash equal parts तो median जब हम निकालते हैं कोई data में अब दिया हुआ तो हम क्या करते हैं पहले उस data को two parts में equal divide करते हैं तो two parts जो है सही हो जाएगा two equal classes यह person who collect data is known as वे वेक्ति जो आकड़े को इखटा करता है उसे क्या बोला जाता है तो जो collect करता है data को उसको हम क्या बोल सकते हैं data processor भी बोल सकते हैं ने data processor वो होगा जो data को collect करके उन्हें information प्रोसेस करेगा वो data processor होगा यहाँ पर जो person collect करेगा data को उसको बोला जाता है enumerator ठीक है गणनाकार वरग अंत्राल 17 का मध्या बिंदू मिड़ पॉइंट बताने है तो 75 हो जाएगा next है किसी अनुसंधान के लिए मूल रूप से संकलित समंको को क्या कहते है data originally collected by an investigation उसको क्या बोलेंगे primary, secondary, territory okay जो खुद से collect किया जा रहा है जो data original है जो एक investigator ने खुद collect गया है वो primary data होगा secondary data कोन सा होता है जो कोई और इखटा करेगा और हम उसको use करेंगे data को वो हमारा किस में जाएगा secondary data में जाएगा तो यहाँ पर primary सही हो जाएगा अगला है इन में से कौन किंद्रिय प्रवर्ति का माप है which of the following is a measure or central tendency तो mean, mod and median यह valid measure मतलब central tendency का वो होते है किंद्रिय प्रवर्ति का माप होते है mean, mode or median तो यहाँ पर mode जो है सही हो जाएगा next है who is known as father of statistics सांध्य की कापिता किसको कहा जाता है got fried akin involved तो be option सही होगा a diagram that show the relationship between two variables is called दो चरों के बीच पारसपरिक सा मन को परकट करने वाले चिक्तर को क्या कहा जाता है इसको बोलते है scatter diagram ठेक है यह scatter diagram जो होता है similar होता है जिसे line graph होता है उसी की तरीके से होता है 行 scatter plot क्या show करता है कि किस तरीके से एक variable दूसरे variable को affect करता है ठेक है और जो relationship होते है between two variables और इसको क्या correlation, तो scatter diagram यहाँ पर सही हो जाएगा, किसी graph paper में कितने churn होते हैं, how many quadrants are दिये इने graph paper, 1, 2, 3, 4, कितने quadrant बनाते हैं, graph हमने use किया है, ठीक है, school में, maths में graph paper use किया होगा, तो उसमें कितने quadrants होते हैं, 4 quadrants होते हैं, first, second, third and fourth, इस तरीके से बनाते हैं graph में, तो 4th quadrant होते हैं, तो 4 जो है, correct हो जाएगा, अगला है, smuggler के एक छोटे से भाद को क्या कहते हैं, small group of item, taken from the population, sanctions, sample, state, या questionnaire, ओके यहाँ पर क्या कर रहा है, small group of item, taken from the population, इसको क्या बोला जाएगा, इसको sample बोलते हैं, ठीक है, B option, sample जो है, यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक, चलिए, अगला दीखिए, next है, which of these variable are discrete, इनमें से जो variable discrete होते हैं, देखे, discrete variables कोन से होते हैं, जो कि countable हो, ठीक है, जिनको हम count कर सके, क्या weight, height, या number of students, तो यहाँ पर number of students जो है, हो जाएगा, ठीक है, कि सर्च सास्त्री ने कल्यान समंधी परी बाशा प्रोस्तुत की, who gave the welfare-oriented definition of economics, तो यह दे थी, Alfred Marshall ने, B option 16 का, ओके, देखे, the process of arranging information in classes according to their resemblance or characteristics, collection, variation, classification and privatization, तो process of arranging data in the similar groups, according to their characteristics, तो उसको बोलते हैं, classification, तो C option सही होगा, classification, qualities of a good questionnaire are, simplicity, proper order of questions, limited number of questions, या all of these, तो all of these सही हो जाएगा, कि सर्च सास्त्री के अनुसार, अब किरन पदों के विचरन का माप है, according to which economist, dispersion is the measure of variation of the item, तो यह किसने कहा है, बाउ लेने, B option सही होगा, next है, जब नीचली और उपरी दोनों सी माओं पर विचार करते हैं, तो ऐसे वरक क्या कहलाते हैं, बोथ lower and upper limit are considered, such classes are called inclusive, समावेसी, ठीक है, the type of index number R, देखें, index number अगर हम देखें, तो तीन type को होता है, value index, quantity and price index, तो यहाँ पर देखें, consumer price index number, wholesale price index, index of industrial production, तो इन में से सभी सही हो जाएगा, एक graph of a cumulative distribution function is known as, वै ग्राफ जो संची आवरती वित्रन खुद रसाता है, तो cumulative distribution function होता है, वो कुछ इस तरीके से S की form में बनता है, इसको बोलते हैं, ओ जाए, तोरण चित्र, ठीक है, next है, बारतिय सांखी की संस्थान का स्थापित है, where is Indian statistical institute located, तो ये है, कौलकाता में, ठीक है, next question है, इन में से नकदी फसल बताने, which of this is a cash crop, धान गेहों का पास या कोई नहीं, तो इन में से जो नकदी फसल है, वो है का पास, next है, वर्ल्ड बांक is also known as, विश्व बांक को और किस नाम से जाना जाते है, तो IBRD, IBRD का मतलब क्या है, International Bank for Reconstruction and Development, ठीक है, और ये established हुआ था, 1944 में, to help rebuild Europe and Japan, after World War II, ठीक है, तो इसका official name यही है, International Bank for Reconstruction and Development, मेंट, ओके, चलिए अगला दीखिए, सरकार द्वारा सार्जनिक शेत्र के समता हिस्सों को नीजी शेत्र के हाथों बेजना क्या कहलाता है, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोला जाता है, Disinvestment, ठीक है, V निवेश बोला जाता है, तो B option सही हो जाएगा, The Problem Facing Human Capital Information, मानव पुंजी निर्मान में जो बादा है, बढ़ती जन संख्या, ब्रें ड्रें, All या Low Academic Level, तो All जो हैं यहां पर सही हो जाएगा, आगे है Conventional Source of Energy आर, Commercial Source, Non-Commercial, बोथ या कोई नहीं, तो देखिए, अगर हम देखिए, तो Sources of Energy कौन से होते हैं, Conventional होता है और Non-Conventional होता है, यानि कि पारंप्रिक और गैर पारंप्रिक स्त्रोथ होते हैं, तो Conventional Source में दोनों ही आते हैं, Commercial Source भी और Non-Commercial Source भी, अब Commercial Source कौन से होते हैं, जैसे कोईला हो गया, Petroleum है, Electricity है, यह Commercial Sources होगे, Non-Commercial में Firewood है, Straw है, Dried Dung है, यह Non-Commercial में जाएंगे, तो यह दोनों ही क्या हैं, Conventional Sources हैं, ठीक है, चलिए अगला दीके, सरकार द्वारा जो कर वेक्तियों के आये पर लगाई जाती है, A Tax Leaved on Individual Income by Government is known as Direct Tax, इसको बोला जाएगा, प्रत्यक्ष कर, निमन में से कोन सा उद्योग लग हुए, हम कुटीर उद्योग के अंतर गताता है, विच ओफ दीज इंडस्ट्री कम अंडर Small and Cottage Industry, तो Small और Cottage Industry तो कौन सी हो जाएगी, Hand Loom, यानि कि हद करगा, Poverty Line is Related to, Relative Poverty, Absolute Poverty यह बोथ, तो Poverty Line, ग्रिये भी रेखा का सम्बंध है, Absolute Poverty से, ठीक है, कृषि साख के, गैर संस्थागत स्त्रोथ कौन से हैं, ओके, Non-Institutional Source बताने है, Agriculture Credit के, तो देखे, अहम sources जो होते हैं, Agriculture Credit के, उन्हें दो, टाइब में डिवाइड करते हैं, एक होते है, Institutional Sources, और दूसरे होते है, Non-Institutional Sources, Institutional में कोन से आ जाते हैं, जैसे, कोई भी बैंक हो गया, SBI है, RBI है, NABAD है, कोई भी Regional Bank, Commercial Bank, यह हमारे होते हैं, Institutional Sources, Non-Institutional में कोन आते हैं, जैसे Money Lenders हो गए, Traders हो गए, Commission Agents है, Relatives हैं, यह Land Loads हैं, वो आते हैं, Non-Institutional में, तो यहाँ पर जो है, NABAD, Commercial Bank और Regional Bank, यह Institutional Sources और महाजन, जो है, यह Non-Institutional Sources हैं, गैर संस्थागत स्रोथ हैं, ठीक है, अगला देखिए, What are the two categories, into which infrastructure is divided, आधारिक सरंचना की दो प्रकार कौन से हैं, तो जहां पर हम, infrastructure को divide कर सकते हैं, कि समें, Social Infrastructure और, Economic, Economic Infrastructure, ठीक है, Economic Infrastructure जो है, यह Directly Support करता है, Economic System from inside, For example, Energy, Transport, Communication, यह Economic से related हो जाते हैं, और Social Infrastructure, Indirectly Support करता है, Economic System को, From outside, Okay, तो Economic Inside, Support करता है, वो Outside, From outside, तो Social Andi, Economic सही हो जाएगा, आगे, CFC का पूरेन रूप क्या है, तो CFC क्या होती, Clorofluorocarbon होती है, C Option सही हो जाएगा, 12 पंच वर्सिये, योजना की अवदी, तो कितनी थी, 2012 से लेकर, 2017 तक थी, First Option, The Source of Agriculture Credit, आर, किशे साख के जो साधने है, Landlord, Rural Bank, Commercial Bank, सभी ही है, तो All of These, यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, निर्धन्ता रेखा से, नीचे रहने वाले लोगों का अनुपात, किस में अधिक है, तो सबसे जादा कहाँ पर, भारत में हैं इनमें से, What is known as Navratan, Private Enterprise, Public, बहुत या कोई नहीं, तो Navratan क्या है, Navratan है, Public Enterprises, सारजने कुप करा, एक ऐसी स्थिती, जिसमें श्रमिक वर्तमान मजदूरी दर पर काम करने को तियारप्रंतु से काम नहीं मिलता है, उसको क्या बोलेंगे, When a labor does not get employment opportunity, despite his willingness to work at the existing wage rate, तो इसको क्या बोलेंगे, Unemployment, यानि की बिरोजगारी बोला जाएगा इसको, अगला देखिए, Next है, चिपको अंदोलन का उद्यशे कि स्वन का सरक्षन था, बिहार, केरल, करनाटका या हिमाल्य, तो उत्राखन में चलाए गया थे, तो हिमाल्य की, किसी देश के आयात अम निरियात के अंतर को क्या कहती है, The difference in export and import of any country is known as, Balance of Trade, Direction of Trade, Structure of Trade या Volume of Trade, तो जो difference होता है, export और import का किसी भी कड्री का, उसको balance trade बोला जाते है, For how many days, Narayga provide employment, तो Narayga में 100 दिन का रोजगार दिया जाते है, Deforestation lead, VAYU production, Javivita, Bhoomi अवनती, इन में से सभी, तो all of these सही हो जाएगा, Human capital consists of, Workers, entire population, Both worker and entrepreneur या entrepreneur, तो human capital, यान की मानो पुझी में क्या समली था है, Both workers and entrepreneur, सर्मी का और उद्यमी दोनों ही, आगे है SHG क्या है, Self-Help Group, Social-Help Group, Self-Hire Group या Social-Health Group, तो SHG होता है, Swem-Sahita Group, यान की Self-Help Group, Swem-Sahita Samu, First Option, ठीक है, अगला देखे, Manufacturing sector is included in the dash sector of the economy, Manufacturing, जो V निर्मान है, ये किस में आते है, दुट्यक शेत्र में आते है, Secondary हो जाएगा, अगला है, An Index for measuring human development of any country is known as, PPT, SBI, RBI, HDI, ये एक सूचक जो किसी देश के मानव इकास को मापता है, उसे बोलते है, HDI, यानि कि Human Development Index, प्रति व्यक्ति आए किस देश में आदेखा, Pre-Capital Income is higher in which country, तो इन में से किस में ज़्यादा है, चाइना में, C option जो है, सही हो जाएगा, अगला देखे, Statistics, What is used for, सांखिय की सब्द का प्रयोग क्या जाता है, Singular sense में, Plural sense में, Both or None of these, तो सांखिय की सब्द का प्रयोग क्या जाता है, दोनों ही सेंस में, तो C option सही हो जाएगा, Statistic is used by, सांखिय की का प्रयोग किस के लिए क्या जाता है, Businessman, Scientist, Economist, or All of the Above, तो Statistics का use क्या जाता है, Economist के लिए, अर्थ सास्त्रियों के लिए, ठीक है, An orderly arrangement of data in column and rows are called, Tabulation, Classification, Investigation या Correlation, तो Column और rows में, जो हम arrangement करते data का, उसको बोलते हैं, Tabulation यानि की, Sarnian, ओके, Next, देखे, Newspaper is a source of which type of data, Primary, Secondary, Both or None of these, Newspaper, देखे, Primary data वो होता है, जो investigator खुझ से, मतलब collect करता है, वो primary data होता है, लेकिन Newspaper में हम क्या कर रहे हैं, किसी की gather information को जो है, हम पढ़ते हैं, तो वो हमारा secondary data हो जाएगा, तो द्वितिय काकड़ा जो हैं पर सही होगा, The measure of the variation of the item is known as, Range, mean, dispersion and none of these, तो पदों के विचरण के माप को क्या का आजाता है, dispersion, dispersion का आजाते है, Who is Professor PC Mahal Nobis, Economist, Writer, Scientist, Musician, तो Professor PC Mahal Nobis, Scientist भी थे, वर यहाँ पर जो right answer बनेगा, वो economist बनेगा, ठीक है, Primary data are, Published data, Data collected by Research, या both, तो देखे, Published data है, ओवे से जो data Publish हुआ है, वो किसी ओर नहीं किया ही कटा, तो यहाँ पर यह नहीं होगा, Data collected by Researcher, ठीक है, वो original data होगा उसका, लेकिन जब उसे Publish करेगा, तो वो Secondary में चला जाएगा, Which of the following cannot be calculated by graph, Arithmetic mean, Median mode, तो इन में से कौन सा है, जो की graph के द्वारा calculate नहीं किया जा सकता है, तो वो है माध्य है, Arithmetic mean, Whose formula is considered ideal for the construction of index number, किन के सुत्र को सुचकांग निर्वान के लिए, जो है, अच्छा माना जाता है, तो वो है Fisher का formula, Fisher का सुत्र, ठीक, चली अगला देखिए, Essential quality of a good average is, एक अच्छे उसत के गुण होते हैं, सभी clear and stable in definition, Absolute number, Simplicity, All of these जो है सही होगा, Next है, Who told economics is the science of wealth, किसने कहा, अर्थ सास्त्र धन का विज्ञान है, तो ये कहा था, Adam Smith ने, ठीक, Diagrammatic representation of data is known as, आकडो का जो चित्र में प्रदर्शन होता है, उसको कहते हैं, presentation, Histogram is a, One-dimensional figure, Two-dimensional, Three, या multi-dimensional, तो Histogram होता है, Two-dimensional figure, Green revolution includes, Harit Kranti क्या समलित करती है, H-Y-V-V, यानि कि High-Yielding Variety के जो seeds थी, Mechanization of Agriculture, Chemical Fertilizers, All of the above, तो All of the above सही हो जाएगा, ओके, next देखे, When was FEMA executed, FEMA कब लागू हुआ था, FEMA का पहले जो नाम था, वो था FARA, FARA, जो की 1973 में आया था, ठीक है, 1997-1998 के बजट में, Government ने, FARA 1973 को रिप्लेस्ट किया था, FEMA से, FEMA का मतलब क्या याँ पे, Foreign Exchange Management Act, ठीक है, और FEMA को जो है, दोनों ही हाउस में, 1999 में, मतलब लाया गया था, 1999 में, ओके, और President के अप्रूवल के बाद, 2000 में जो था, ये लागू हुआ था, ठीक, तो एक जुन 2000, जो है, यहाँ पर सही हो जाएगा, Next है, With which poverty is disparity of income, and its distribution associated with, किस परकार की निर्दंता से, आई की ऐसमानता और वित्रण का, जो है, संबंध है, तो वो होती है, Absolute Poverty, Economic Reform in India was started in, भारत में आर्थिक सुधारों का अप्रारब, तो यह माना जाता है, June 1991 में, June 1991 में, Nursing Rao ने जो थी, भारत की आर्थ विवस्ता को नई दिशा जो थी, प्रदान की थी, और यह दिशा क्या थी, जो LPZ मोडल आया था है, इनका, Liberalization, Privatization और Globalization, LPZ, यह full form पूछी जाती है, को पूरे देश में जो था, आर्थिक सुधारों के रूप में लागू किया गया था, तो LPZ मोडल जो था, इनका था, यह याद रखिए, वोके, 1991 में, तो भी option सही होगा, Organic Farming इजे, Dash Farming System, Organic Farming कैसी Farming है, तो Sustainable Farming System है, चिक, To which type of infrastructure health is related, Economic, Social, बहुत है नन फ्रीज़ अफ दीज़ अब तो, Infrastructure health is related to, एक मिनिट, राइट अंसर हो जाएगा, Which type of infrastructure health is related to, Social, Samajik, भारत क्यार्तिक सुधारों के संदर में, LPG की full form बतानी है, तो वही हो जाएगी, Science में liquid petroleum gas होगी, लेकिन यहाँ पर, उदारी करन, नीजी करन और वैश्वी करन, यानि की liberalization, privatization and globalization, To whom sector आएगा, यह reactor लिखा हो है, To whom sector, Agriculture activities are associated, Which of the following item, Was not exported prior to independence, सवतंतरता से पहले, कौन सी वस्तु का निर्यात नहीं होता था, जूट का होता था, सूति वस्तर, Engineering वस्तु का नहीं होता था, Engineering goods का, So C option सही होगा, In which year, The first industrial policy in India was announced, भारत की जो पहली ओद्योगिक नीती थी, वो किस वर्ष गोशित हुई थी, 49, 56, 91 या, 1948, तो पहली ओद्योगिक नीती जो थी, ये गोशित हुई थी, 1956 में, The development of human capital required, मानविय साथनों के विकास के लिए जरूरत होती है, Morality की, Discipline की, Truthfulness, Education, तो सिक्षा की जरूरत होती है, How much population of the country get livelihood from ugly culture, देश की लब कितनी आबादी है, जो कृष चेतर से आज्योगिक का प्राप्त करती है, तो 58% कृष पर आधारित है, तो यहाँ पर right answer हो जाएगा, 2 ती high, ठीक है, Country having maximum population in the world is, Maximum population कहाँ पर है, चाइना में है, AAY stands for, Antodya Avaas Yojna, An Avaas Yojna, Antodya An Yojna यह Aam Avaas Yojna, तो AAY है, Antodya An Yojna, तो C option यहाँ पर से यहोगा, Antodya An Yojna, Scarcity of Capital, Technological Backwardness and Unemployment are generally found in, कहाँ पर पाए जाते हैं यह, तो यह होते हैं, जो underdeveloped country होती, जो अलप विक्षित देश होते हैं, वहाँ पर पुंजी की कमी, तकनी की, पिछडापन और विरोजगारी, सामनेते हैं, पाए जाते हैं, HDI is an indication of which parameter, Human Development Index, किन मांदर नों का सूचक है, तो right answer, जो हो जाएगा, 41 का, वो होगा, social parameters, indication of social parameters, which of these is a poor state of India, मार आश्क ता मिलना दुकेरलाया अभियार, तो सबसे poor बिहार है, when was Niti Aayok constituted, Niti Aayok का गठन हुआ था, Yojna Aayok की जगे आया था, एक January 2015 को, तो C option सही हो जाएगा, The adverse effect of liberalization is a, उदारी करन के प्रतिकूल परभाव, agriculture crisis, income disparity, unfavorable effect on small scale, under story, all of these, तो इन में से सही होगा, मंडरेगा is related to, मंडरेगा कसम मंद किस से है, रोजगार से, employment से है, तो first option सही होगा, employment, when was NABAD constituted, NABAD कब स्थापित हुआ था, तो NABAD बना था 12 जुलाई 1902, first option, 12 जुलाई 1902, correct हो जाएगा, The difference between labor force and workforce is, जो difference होता है, labor force और workforce में, वो क्या होता है, सिरंबल और कार्यबर का अंतर क्या होता है, तो right answer हो जाएगा, unemployed labor, भिरोजगार, शरम, which of these is not a conventional source of energy, जी, इन में से उर्जा के जो प्रम प्रागत स्टोथ में नहीं आते है, कोईलाई पेट्रोलियम सोलर, तो सोर नहीं आते है, ये नोन कर्वेंशल है, चिपको मुवमेंट वोज स्टाटेड बाई, चिपको अंदलन की शुरुवात किस ने की थी, तो इकनोमी कैसी है पाकिस्तान की, मिश्रित है, मिक्स्ट है, ठीक है? नेक्स देखिए, विच ओफ दीज मैजर कम अंडर सेंटरल टेंडेंसी, तो मीन, मोड, मेडियन तीनों ही आते हैं, तो ये सेंटरल टेंडेंसी में, आजाएगा, डी ओप्शन सही होगा, अगला है, डियाग्रेमेटिक प्रेजंटेशन अफ डाटा इस नोन आज, क्या बूला जाएगा इसको, इसको बोलेंगे, प्रेजंटेशन, ठीक है, डी ओप्शन, वन तो वैरियेबल मूव इन दे सेंडरेक्शन, जब दो वैरियेबल एक ही डिरेक्शन में, मूव करेंगे, तो वो क्यो रिलेशन कैसे होगी, पॉजिटिव होगी, धनातमाख होगी, स्टेटिस्टिक्स क्या करता है, मेक फैक्ट्स कंपेरेबल, और मेक कॉम्प्लिकेटिट फैक्ट्स त्लियर, तथ्यों को तुलनिय भी बनाता है, और जटिल तथ्यों को स्पष्ट भी करता है, तो बोथ B and C जो है सही हो जाएंगे, सह संबंद के सुत्र का प्रती पादन किसने क्याता, फॉर्मूला फॉर को रिलेशन वोस प्रपाउंडड़ बाई, चार्ल्स पियर्मैन और काल्प पियर्सन दोनोंने, C ओप्ष्टन सही होगा, किस स्रेनी के उस मुले को क्या कहते, जो सब से अधिक बार आता है, means that value of a series that occurs maximum time in the series, mean, median, mode या dispersion, तो इसको बोला जाते है mode, C ओप्ष्टन जो है, correct हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, next देखिए, that method in which data are collected, covering every item of the universe or population, relating to the problem under investigation, is known as, sample method, census method, both here are none of these, तो sample हमने पढ़ा है, यह नहीं होता है, जो small group हम लेते हैं, वो sample में आता है, तो यहाँ पे यह जो हो जाती है, यह होती है, जनगन्ना विधी, ठीक है, यहाँ पे हम जो collect करें हैं, वो every item of universe है, तो यहाँ पर यह census method हो जाएगा, जनगन्ना विधी, अगला है, which is the number of time an item repeat itself in the series, तो कौन सा है, जो बार-बार आता है, data frequency number या variable, तो right answer हो जाएगा, किसी समग में एक मज जिदनी बार आती हूँ, उस मज को क्या कहा जाता है, तो उसको बोला जाता है, frequency, frequency is the number of item in, item repeat itself in the series, okay, which of these is an economic activity, consumption, distribution, production, all of these, तो यह तीनों यह क्या है, economic activities है, तो D option, जो है, सही हो जाएगा, production, consumption, capital formation, distribution, are called basic economic activities, ठीक है, ओके, next step formula for finding mid value is given by, mid value का formula जो है, इन में से कौन सा होता है, तो L1 प्लस L2 बाइटू से निकालते हैं, तो यह हो जाएगा, वे चित्र जिसमें आकडों को, दंडो या रितो के रूप में प्रकट किया जाता है, those diagram in which data are present in the form of bar और rectangles, वो कैसे होते हैं, तो उनको बोला जाता है, बार diagram दंड चित्र, ठीक है, next देखिए, questionnaire is used in, making diagram, lorange car, survey या बहुत, A और B, तो questionnaire का use का हम कहां करते हैं, survey में करते हैं, diagram बनाने में थोड़ी करते हैं, तो सर्विक्षन में सही हो जाएगा, ओके नेक्स्ट देखिए, next question है, which economist propounded the scarcity-related definition, दुरलबता सम्मेंदी जो प्रिवाशा थी, वो किस ने दी थी, कौन थे उसके प्रतिपादक, Adam Smith, Robinson, Marshall या Samuelson, तो यह जो definition थी, यह Robins ने दी थी, तो तीनों ही होते हैं, D options ही हो गए हैं यहाँ पे, next है, the diagram is known as, इस diagram को क्या बोला जाएगा, histogram, ojive, map, या pie diagram, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको क्या बोलेंगे, pie diagram बोला जाएगा, ojive मैंने बताया था, आपको S की map, उसमें होते हैं कुछ इस तरीके से, okey, आयत चित्र जो होते हैं, यह, two-dimensional होते है, और map आपको बता ही है, तो यह, जो होगा, this diagram is known as, pie diagram, ठीक है, इसमें data जो है, या circle में दिखाई देता है, अलग-लग sections होते हैं, okey, चलिए, अगला देखिए, next है, index number is used in, index number को का यूज़ क्या जाता है, knowledge in, standard of living, information regarding foreign trade, information regarding production, या all of these, तो देखिए, index number का हम use कहीं पर भी कर सकते हैं, तो all of these से ही हो जाएगा, ठीक है, next देखिए, objective of diagrammatic representation of data is, उदेश्य क्या है आकडो की चित्र में प्रदर्शन करने का, presentation है, प्रस्तूति करन है, diagrammatic representation से हम क्या कर सकते हैं, data को easy manner, easy, मतलब easy manner में हम उसको अच्छे से understand कर पाते हैं, तो यह होता है, आगे देखिए, हिस्टोग्राम is a graphical presentation of frequency distribution of A, individual series, discrete series, या फिर continuous series, आया चित्र की सरंखला की आवर्ती वित्रणों का रेखा, रेखा, चित्र या प्रस्तूति करन है, तो right answer जो हो जाएगा है, आपी हो जाएगा continuous series का, ठीक है, हिस्टोग्राम, हिस्टोग्राम के एक two-dimensional graphical representation है, किसका continuous frequency distribution का, ओके, नेक्स देखिए, the simplest method of measuring dispersion of data, range, median, mode, या arithmetic mean, तो समको के अब करन मापनी की, जो सब से सरल एकाई है, वो कौन सी है, तो right answer हो जाएगा range, ठीक है, range, next, देखिए, banking sector is included in the, dash sector of the economy, तो banking sector किसमें आता है, तृतियक में, territory में, तो first option सही होगा, अगला है, according to HDI, which country is leading in its indicators, इसके संकीत कों में सब से जो आगे है, Pakistan, Nepal, China या India, तो right answer जो हो जाएगा, वो होगा चाइना, ठीक है, which is the apex institute at national level, providing rural credit in India, NBARD, नाबाड, उसी को लिखा गया, तो यहां पर right answer नाबाड हो जाएगा, ठीक है, नाबाड की full form पूछी जाती हो, क्या जाता है, national bank for agriculture, agriculture, sorry, agriculture and rural credit, ठीक है, next है, urban areas mostly suffer from, तो सहरी शेत्रों में मुख्यते क्या पाया जाता है, चुपी वे बेरोजगारी, खुली बेरोजगारी, मौसमी याइन में से कोई नही, तो सहरी शेत्रों में जो पाया जाती है, वो पाया जाती है, open unemployment, यानि की खुली बेरोजगारी, ठीक है, TISCO stands for, TISCO की full form बतानी है क्या होती है, तो TISCO क्या होता है, Tata Iron and Steel Company, ठीक है, C हो जाएगा, Tata Iron and Steel Company Limited, अगला दिखिए, Which year is regarded as year of great divide, महा विभाजन का वरश, किसको का जाता है, 1921 को का जाता है, क्योंकि इसके बाद, इससे पहले जो थी जन संख्या, बढ़ ती और गड़ती थी, और लेकिन 1921 के बाद, लगातार जन संख्या सिर्फ बढ़ी है, गटी नहीं है, इसलिए इसको विभाजक वर्ष जो है, बोला जाता है, ठीक है, अगला है, sustainable development is the development, which satisfies the need, सतत्विकास के अंतरगत, किन क्या अशक्ताओं की संतुष्टी के जाते हैं, उनली present generation, future, both and end of these, तो right answer हो जाएगा, present and future generation, ठीक है, बारत में किस प्रकार की अर्थ विवस्ता देखी जा सकती है, तो इंडिया में जो economy है, वो है मिस्रित, यानि कि मिक्स्ट economy है, ठीक, चलिए अगला देखिए, in 1978, policy of reform and opening up was launched in which country, 1978 में तिवरोध योगी की सुरुदी की सुरुदी की सुरुदी की सुरुदी की जो है की गई थी, तो कहाँ पर यह launch चुई थी, यह launch चुई थी, चाइना में, ओके, next है, lowering the value of domestic currency in relation to other currency of the world is known as, अपनी देश की मुद्रा का मुल्य है, विश्व के दूसरे देश की मुद्रा की तुल्ना में गटाने को क्या कहा जाता है, इसको बोले जाता है, devaluation, अव मुल्यन जो है, इसको कहा जाएगा, ठीक है, WTO, क्या है, world trade organization है, तो first option, सही होगा यहाँ पर, okay, wide है, sorry, world trade आएगा, world trade organization, तो, world trade organization सही हो जाएगा, ठीक है, next देखे, बारत में किस वेक्ती ने सरव पर्थम निर्दिंता रेखा की दारणा का प्रियोग किया था, who was the first to use the concept of poverty line in India, तो कौन थे, दादभाई, नो रोजी, तो D option, सही हो गा यहाँ पे, D, और इनकी book भी थी, Poverty and the Un-British Rule in India, और यहाँ पर जो थी, उन्होंने formulate की थी poverty line, जिसकी range इन उरे रखी थी, 62 rupees, 35, per capita, per year, okay, next है, positive impact of the LPZ policy, LPZ policy हमने उपर पढ़ी क्या है, इसका जो positive impact आया, वो क्या था, तो international recognition, growing economy, growth in industrial production, all of these, जो है, सही हो जाएंगे, ठीक है, when was the first data census collected during British India, भारत में प्रत्थम जन गन्ना जो थी, कब संपन हुई थी, तो देखे, 800 बैतर तो option में नहीं है, तो दूसरी जो हुई थी, वो 1881, ठीक है, 1881 से हुगा, नेक्स्ट है, फर्स्ट फाइव यर, प्लान फोकस्ट ओन, मतब किस production पर जो था, ध्यान दिया गया था, पर्थम पंच वर्षी योजना की प्राथमिक्ता, क्या थी, राइट आंसर जो हो जाएगा, वो जाएगा agriculture, ओके, नेक्स्ट है, जीडीप, जीडीप स्टांड्स फोर, जीडीप होते है, ग्रोस टोमेस्टिक प्रोड़क्ट, तो बी ओप्शन सही होगा, योजना योग की स्थापना कब हुई थी, प्लानिंग कमिशन सेट अप हुआ था, 1950 में, नेक्स्ट है, दा प्रोसेस ओफ इन्वेस्टमेंट इन एड़ुकेशन, इंप्रोड़ुमेंट इन हाल्ट प्रोड़िग ट्रेनिंग इस नौन आज, वैपरिक्रिया जिसके अंतरगत शिक्षा प्रणिविये, स्वास्त्यक सुदार और प्रसिक्षन समली थे, उसको क्या बोलेंगे, उसको बोला जाता है Human Capital Formation, मानव पुंजी निर्मान सरकार द्वारा लगाएगे प्रत्यक्षा बोतिक नियंत्रों नों से अर्थ विवस्ता को मुक्त करना, क्या जाना जाता है क्या बोलेंगे इसको, तो यह होता है Liberalization, उदारी करण भारत में निर्दंता के करण क्या है, सभी है, किम्तों मिव्रिदी, बढ़ती, जन, संख्या, रोजगार के अफ्सरों का भाव Infrastructure is a necessary pre-requirement for, आदरीक सरंचना जो है, किसकी पूर्वशरत है तो right answer जो हो जाएगा, वो हो गए यहां पर economic development की, आर्थिक विकास की चलिए, देखिए अगला Which state has a highest literacy rate at present? तो इन चारों में से बतानी है सबसे कम तो यहां पर बिहार की है, तो बिहार की तो नहीं होगी जादा जारकर नहीं, ओडिसा नहीं तरी उपुरा ठीक है, highest literacy rate जो है इन में, वैसे अगर हम देखे तो केरला की है, 96.2% बट चारों में से बात करें, तो तरी पुरा ओके, which type of unemployment is found in agriculture sector? agriculture sector में कैसी पाई जाती है तो agriculture sector में disguised employment ठीक है, यह इसको hidden in employment भी बोला जाते है इसका चलिए अगला दीखिए next है, source of known commercial energy एज़ा fuel wood, coil, petroleum या electricity तो यहाँ पे जो non commercial energy हो जाएगी, वो कुन से होगी? fuel wood, यह commercial में आ जाएगे तीनो प्रियावरेंड में आनिकारक प्रदार्तों की उपस्तिती को क्या करते है presence of harmful particles in the environment is called pollution, production कहा जाएगा ठीक है? next question देखिए financial year in India इस बारत में जो वितिया विरस्ट है, वो कहां से कहां तक है? तो एक अप्रेल से लेकर 31 मार्च तक तो first option जो है correct हो जाएगा next है study of national income is related to रास्ट्रिय आए किस विशे से संबंदित है? यहाँ पर national income की बात हो रही है तीक है micro economics की में हम किसके study करते हैं? इंडिवीजों से यानि कि किसी particular firm की बारे में पढ़ती हैं तो यहाँ पर macro economics जो है सही हो जाएगा चलिए next देखिए the general theory of employment interest and money was written by यह किस ने लिखी है? Marshall, Ragnar, Keynes या Ricardo तो यह लिखी है John Maynard Keynes ने तो Keynes यहाँ पर सही हो जाएगा mountain and rivers are national capital, national wealth, real capital, international capital तो mountain और river क्या है? परवत और नदियां क्या है? राष्टियत धन है national wealth है ठीक है? ओके चलिए next देखिए an economy which has economic relation to other countries is known as closed economy, open economy, self-reliant economy and none of the above एक अर्थिवे वस्ता जिसका आर्थिक संबन्द दूसरे देशों से होता है उसे क्या का जाते है? उसको बोलते हैं open economy ठीक है? और closed economy कौन सी होती है? independent होती है means no import and no export कोई import, कोई export नहीं होता है ठीक है? तो यहां पर open economy सही हो जाएगा इसमें यहां पर पूछा गया था जिसका संबन्द होता है ओके? next है consumption of fixed capital is also known as अचल संपती के उपभोग को क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं depreciation consumption of fixed capital is also known as depreciation चिक है? हास अगला देखे value added is ascertained as मुल्य वर्धन किस तरीके से जाना जाता है मुल्य वर्धन को तो राइट answer हो जाएगा sales price minus cost of intermediate goods fourth option जो है सही हो गए यहाँ पर okay next है national income is calculated through income method, output method, expenditure तो यह तीनों ही method से जो है national income को calculate करते हैं तो D option जो है सही होगा all of the above the great depression of the world took place in 1920, 25, 30 या 35 तो विश्यो की जो महामंदी थी यह कब घटी तुई थी? 1930 में, 39, 30 ठीक है? तो याद रखें, 39 से 49 थी? थी, exact अगर हम देखें तो अगर option में 30 है तो 30 सही होगा चलिए अकला देखें Keynes assumed the situation of Keynes ने कहा था कि अर्थ व्यवस्था में किस किस स्थीती होती है? तो right answer हो जाएगा under employment आपूरण रोजगार की स्थीती होती है ठीक है? multiplier is equal to गुनक बरावर होता है किसके changes in income by changes in investment first option जो है सही हो जाएगा अगरा देखें fiscal policy is also called राजकोश्य जो नेती होती है उसको हम किस नाम से जानती है fiscal policy is also called इसको बोला जाता है budgetary policy next है in case of monetary policy excess and deficit demand is possible through मोदरिक नीती के संदर में मांग और वरदी में कमी किसके द्वारा होती है तो राइट आंसर हो जाएगी bank rate policy और credit control first and second next number of central bank in a country is Kendriya bank की संख्या किसी देश में कितनी होती है तो एक होती है central bank एक होती है अगला देखिए अगला है central bank grant loan to जो Kendriya bank होता हो किसको रन देता है तो वो commercial bank को रन देता है next है credit creation is controlled by government, central bank, commercial bank या none of the above तो credit creation को कौन control करता है central bank और central bank कौन है इंडिया में reserve bank of India, RBI next है which one of the following is the tax revenue of the government excise, wealth tax, entertainment tax या all of the above या आए किस त्रोत है सरकार की कराई के ठीक है next देखिए balance of payment deficit can be corrected by भुकतान, संतुलन, गाटा ठीक किया जा सकता है किसके द्वारा तो right answer होगा है याँ पे all of the above import substitution, export promotion और increase in production all of the above जो है correct हो जाएगा ओके next है abid hussein committee was established in 1999, 1974, 64 या 84 तो ये committee जो थी इसकी स्थापना पुछे कब हुई थी तो इस committee की स्थापना हुई थी 1984 में ठीक है okay dash is the short form of export import तो short form कुण सी है exim है export import exim okay अगला दीखिए which deposit pay more interest saving account, current account, fixed account या all these तो किस पर कर कि जमासी ब्याज हमें जादा मिलेगा fixed account से मिलेगा जो FD होती है fixed जो deposit होता है वो अगला देखिए next जो question है who has the right to issue the paper note in India जो पत्र मुद्रा जारी करने का अधिकार है वो पूछा है कि किस के पास होता है तो वो होता है RBI के पास Reserve Bank of India ठीक है the name of Central Bank in India is तो कौन सा है RBI है Reserve Bank of India है okay next है 14 Bank of India were nationalized in भारत के जो 14 प्रमुक बैंकों का जो राष्टिय करन हुआ था वो कब हुआ था 1979 में हुआ था ठीक है चलिए अगला देखिए which economist has given the transaction approach of money मुद्रा के जो अधान परदान का जो दृष्टि कोन है ये किस अर्थ सास्त्री ने दिया था तो ये दिया था Fisher ने Fisher Fisher transaction approach बोलते है अगला है State Bank was established in State Bank की स्थाबना कब हुई थी 1955 में हुई थी तो 1955 जो है सही हो जाएगा एक जुलाई एक जुलाई 1955 में ठीक है Next है Imperial Bank of India को प्रिवर्तित क्या गया है Imperial Bank of India was transformed in तो किस में transformed क्या गया है State Bank में तो third option State Bank जो है सही हो जाएगा Next है Keynes theory is associated with Keynes का जो सिद्धानत है यह किस से सम्मंदित है Effective Demand Propensity to consume Propensity to save तो all of the above जो है सही हो जाएगा यहाँ पर ठीक है Next देखिए On which of the following Keynes theory of employment Depends upon Effective Depends Supply, Production Efficiency Keynes का जो रोजगार का सिद्धानत है Keynes का सिद्धानत जो सम्मंदित था इन से था लेकिन रोजगार सिद्धानत किस पर निर्भड करता है Keynes का Effective Demand पर ठीक है Next है Okay Which factor affect Keynesian multiplier कौन सा जो कारक है Keynesian गुनक को प्रभावित करता है तो वो है Marginal propensity to save और marginal propensity to consume Both ठीक है चलिए अगला दीखे Keynes derived investment multiplier from Kaan Investment multiplier from Kaan क्या हो जाएगा यहाँ पर Right answer यहाँ पर हो जाएगा Employment multiplier ठीक है In the situation of deflationary gap कौन सी मदे भुगतान सेश में सम्मलित होती है Right answer हो जाएगा यहाँ पर Supply increase rapidly जो पुरती तेजी से बढ़ती है ठीक है Which item are Indued in balance of payment Include आएगा Which item are included in balance of payment Visible Invisible Capital transfer या all the above Right answer हो जाएगा All the above Okay Which one is the item of capital account पुर्ण जी खाता का जो एक मद है इन में से कौन सा है Government transaction, private, foreign direct investment या all the above तो right answer all the above ठीक है Which one is the item of current account Import of visible item Expenses of tourist Export of visible item या all the above तो यह भी यहाँ पी all the above सही हो जाएगा चालू खाते Export and export of good वस्तो कायात और निर्यात्वया पार कारत है और भुगतान सेश Visible item जो होते है Balance of payment की Machine, cement, वस्तर उप्योक्त सभी तो all the above यहाँ पर सही हो जाएगा Next है Which one is the invisible item of balance of payment यहाँ पर visible item पूचाता है तो machine, वस्तर, cement Invisible जो होती है वो कौन से होते है जहाँ जरानी, shipping, banking, communication तो all the above यहाँ पर सही होगा ठीक है Next question देखिए भारत में किसे bank को का bank कहा जाता है यानि कि bank of the bank किसको बोलते है RBI को, Reserve Bank of India को निमन में से कौन मुद्रा का प्रात्मिक कारिया है Which one is included in the primary function of money तो right answer हो जाएगा measure of value Next Which one is included in the secondary function of money Transfer of value, store of value या both तो right answer जो होगा यहाँ पर होगा बोथ मुले का स्थान नांत्रन और मुले का संचे द्वीतिय कारिया है ठीक है तो measure of value जो है primary function है और secondary में जो हाँ देख सकते है store value और transfer value आएगा ठीक है अगला दीखिए The function of money include value determination, store of value, medium of exchange, all of the above तो fourth option correct हो जाएगा Next है Which one is not the function of money जो function of money नहीं है measure of value, store the value, transfer of value, stabilization of value तो जो इन में से मुद्रा का कारिया नहीं है वो है stabilization मुले का स्थरी करें Okay, next देखिए India's largest bank is भारत का जो सबसे बड़ा bank है वो कौन सा है State Bank of India SBI In India, currency note is issued by तो भारत में currency कौन issue करता है RBI करता है Reserve Bank of India ठीक है Next है Reserve Bank of India was established in भारतिय Reserve Bank की स्थापना कब हुई थी तो 1935 में हुई थी Second option जो है सही हो जाएगा RBI 1 April 1935 Next देखिए Monetary policy is related with Public expenditure, tax, public debit या open market operation तो monetary policy, मौद्रिक नीती जो है यह किसे समंधित होती है Open market operation खुला बाजार नीती से Central Bank of India क्या है What is Central Bank of India तो right answer जो हो जाएगा वो है Commercial Bank क्या है एक वानिजिक bank है Okay Who is known as the father of economics Father of economics किसे का जाता है Adam Smith को Which of the following is the agent of production Land, labor, capital All the above जो है Correct हो जाएगा Direct tax कौन सा इन में से Income tax, gift tax, both यह And enough these तो जो direct tax है इन में से कौन सा है तो दोनों ही क्या है Direct tax है Income भी और gift भी Both जो है सही हो जाएगा Next देखे Which of the following is an indirect tax तो sales tax हो जाएगा क्योंकि वो बागी दो तो क्या है Direct tax है Okay चलिए अगला है भारत में वित्या वर्ष्ट है 1 अप्रेल से 1 अप्रेल to March 31 ठीक है First option जो है सही हो जाएगा Next देखे Study of national income Is related with तो यह macroeconomics से related है The general theory of employment interest and money किसके द्वारा लिखा गया था तो कीन्स के द्वारा परवत और नदिया क्या है national wealth है एक अर्थिवस्ता जिसका आर्थिक संबन दूसरे देशों से होता है वो open economy होती है Next देखे Conception of fixed capital is also known as अचल संपती के उपवोग को हम क्या कहते हैं तो right answer जो हो जाएगा यहाँ पर उसे depreciation बोला जाता है Value added is ascertained as Sales price minus cost of intermediate National income is included Calculate cases की जाती है तीनों methods से की जाती है महानमंदी 1930 में यह वही questions है हमने कर ली है यह सारे ही चलिए अबीद हुसेन कमिटी भी हो गया था एक जिम्बी हो गया था Next देखते हैं Next जो है Adam Smith के अनुसार अर्थ सास्तर क्या है तो राइट आंसर हो जाएगा है यहां पे धन का विज्ञान है Science of wealth है इन में से किसे आर्थी क्रियाओं का आदी तथा आंत कहते हैं तो यह कहा जाता है उपभोग को यानि कि कंजप्शन को अर्थ सास्तर क्या है तो अर्थ सास्तर positive and normative बहुत है यानि कि अथार्थवादी और आद्रफश्वादी विज्ञान है पुंजिवाद में साधनो का स्वामित्व जो होता है किसके पास होता है नीजी हाथों में भारत में कौन सी अर्थ्वयवस्ता है मिश्रित अर्थ्वयवस्ता है मिश्र अर्थ्वेवस्था के मुख्य विशेष्था क्या है नीजी और सारजनिक स्वामी तो दोनों होती है इसमें जब सिमान तुप्योगिता जब ओरिजनल यूटिलिटी जीरो हो जाती है तो टोटल यूटिलिटी कितनी हो जाएगी तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा मैक्सीम अधिक्तम ओके वें देप्राइस ओफ दे कोमोडिटी डिक्रीज दन डिमांड क्या होगी इंक्रीज होगी तो एट का फर्स्ट हो जाएगा मांग के लिए क्या होना जरूरी है इन में से सभी होना जरूरी है साधन वस्तु कीचा और खर्च करने की ततपरता डिमांड फोर नैसेसरी गुड्स आर अनिवारिय वस्तु की जो मांग होती है वो कैसी होती है तो इन इलास्टिक बेलोचदार निमन में से किस वस्तु की मांग लोचदार होती है फ्रोम विच कॉमोडिटी डिमांड इस लास्टिक तो राइट आंसर हो जाएगा यहां पे डिमांड ज्वेल्ट डाइमंड ज्वेल्री चीक है किमांड रीकिव इस लास्ट आ उत्पाधन जो सादन है वो कोंवकर जाएगा लेंड भूमी उत्पाधन का अर्थ क्या है प्रोड़क्शन मींस व्द्धेवस्टेशन त्वा क्हों गया हो है आपे इस ट्रेइट से उत्पादन बढ़ता है बढ़ती हूई दर से बढ़ता है ओके विच लाव उपरेट में ली इन अगर एगरी कल्चर तो कौन से लाव उपरेट होता है लाव डिक्रीजिंग रिटन उत्पत्ति हास का नियम औस अतलागत में कमी के साथ सिमांत लागत जो होती है वो क्या हो कोस्ट भी क्या होगे? डिक्रीज होगे अज यूनिट अफ सेल्स इंक्रीज एवरेज रिवेंस वोसत आए क्या होगे? वोसत आए जो है डिक्रीज होगे जैसे जैसे बिक्री की काईयां बढ़ेगी वोसत आए डिक्रीज होती जाएगे नेक्स देखिए अकोर्डिंग रिकार्डो के नुसर पूर्ण प्रतियों गिता में मुल्य का निर्धारण होता है, तो right answer हो जाएगा by production cost, उत्पादन व्या के द्वारा, ठीक है cost of production से, next है, long run general price is determined by, दिरग कालीन सामान्य मुल्य का जुनिर्धारण होता है, वो किसके द्वारा होता है, तो right answer हो जाएगा, मांग तथा पूर्ति के 27 अंतुलन द्वारा, okay, a monopolist maximize his profit when, एक अधिकार अपना लाब तभी अधिक्तम कर सकता है, जब सिमान्त लागत सिमान्ताई के बराबर, जब marginal cost जो है, वो equal है, marginal revenue के, okay, who is known as the father of economics, तो Adam Smith को कहा जाता है, कोन भुम्यूत पादन का गटक है, तो land है, प्रत्यक्षकर दोनों ही है, ओके ये भी जो है, हो चुके हैं question, चले next, देखते हैं, in the situation of deflationary gap, कौन सी मदी है, जो बुगतान सेश में समलित है, तो right answer हो जाएगा, supply increase rapidly, second option, ठीक है, बुगतान संतुलन में कौन सी मदे सामिल होती है, तो तीनों होती है, द्रश्य, द्रश्य और पुँजी, अंत्रन, पुँजी खाता एक कैसी मद है, capital account, बुगतान के घटक, चालू खाता और पुजी खाता, तो यहां पे भी all the above सही होगा, government, private and foreign direct, विच वन इस दाट आइटम अफ करंट अकाउंट, तो import, export or expenses of tourist, बुगतान के घटक, चालू खाता और पुजी खाता, components जो होते है, balance of payment के current और capital account, trade balance means क्या होता है, capital transaction, total debit credit, important export of goods, ओके, which one is the visible item of balance of payment, machine, cement and cloth, एक मिनट, trade balance means import, export, second option इसमें सही रहेगा, important export of goods, ठीक है, इसमें से द्रिश्या मद बतानी है, balance of payment, visible item जो है, वो हो जाएगा, उप्युक्त सभी, ओके, आद्रिश्या मद में, banking, संचार, ये उप्युक्त सभी, ओके, next देखे, Robinson, द्वारा अर्थ सास्तर को दीगी, परिवाशा के सम्मंद में क्या सही नहीं है, दुरलव शादन, उदेशों के परिदित अश्ट साभी से ये अर्थ सास्तर का सकारत्मा के प्रयावईगिक दिश्टि कोन सही नहीं है, सपस्ट कीजे कि अर्थ सास्तर क्या है, तो अर्थ सास्तर एक विज्ञान अथ्वा कलाया, जो कि इस बात पर निरबर करता है, कि अर्थ सास्तर का प्रयाग कोन और कि सुदेश्य के लिए करता है, किसी अर्थ वैवस्ता की परमुक समश्या का संभंध किस से है, तो साधनों की दुर बलता था आवशक्ताओं की बहुलता से है, उत्पादन संभावना वक्र के संभंध में क्या सही नहीं है, पूछा है, तो राइट आंसर जो हो जाएगा, वो हो जाएगा सांधनों के पुने आवंटन का अभाव, माइक्रो या मैक्रो, इन शक्दों का प्रियोग सरवपर्तम किस अर्थ सास्तरी के द्वारा किया गया था, तो रेगनर फ्रिश्ट के द्वारा, वेस्टी अर्थ सास्तर किसका प्रियोग करता है, तो राइट आंसर होगा सिमान्त विशलेशन का, अर्थ विवस्ता का चक् दूसरा गिलास कम संतुष्टी देता है कि व्याख्या किस नियम की अंतरगत जो है आती है तो उपयोगिता हास की नियम मांग का नियम अन्य बाते समान रहने पर किस के बीच सम्मंध व्यक्त करता है तो वस्तु की कीमत और उसकी मांग की मातरा के बीच मांग वक्र का उपर की और विवर्तन इस और संकेत करता है कि इसी कीमत पर अधिक मातरा में गिफिन पधार्तों का मांग वक्र जो होगा वो कैसा होता है बाई और पीछे गिरता हुआ कीमतों में प्रिवर्तन के परभाव में मांग की मातरा में प्रिवर्तन क्या कहलाएगा तो इसको का आजाता है विस्तार अथवा संकूचन कीमते स्थिर रहने पर उपभोगता क्या आए में व्रिदी का प्रिणाम क्या होगा तो मांग में व्रिदी मांग के उप्योगिता विसलेशन से सम्मधित माननेताओं में क्या सही नहीं है पूछा है तो वो हो जाएगी वस्तु की कीमत यथा स्थिर रहना निमन में से कौन सा एक कथन जो है गलत है एक अदासिंता वक्र दाइं और नीचे गिरता है वो बोगता की संतुलन का बिंदू वह है जहां कीमत अत्वा बजट रेखा उदासिंता वक्र को सपर्श करती है उदासिंता वक्र विसलेशन के परति पादक कोन है तो वो है हिक्स तथा इलेन वो बोगता कि मोद्री का इस्तिर रहने पर एक वस्तु की कीमत कम होने पर यह नहीं होगा कि क्या नहीं होगा कीमत रेखा बाई और खिसक जाए नेक्स देखें रिकार्डो के नुसार पूरण प्रतियोगिता में मुल्यक अनिरदारन होता है किसके द्वारा होता है उत्पादन व्यद्वारा पाई production cost दिर्ग कालीन सामान्य मुल्यक अनिरदारन होता है जो है यह किसके द्वारा किया जाता है तो यह выбrate मांग तथापूर्टी के स्थाइ संत्ula के द्वारा ओके नक्स्ट है एए मोननपॉलिस्ट मेकसिमाईज इस फ्रॉफिट रिवेन तो राइट अंस्रेश में सिमांत लागत सिमांत आय के बराबर है ठीक है तो यह थे economics की कुछ important questions 300 के क्रीब जो है आमने questions किये हैं और अगर आपको questions सही लगे तो please वीडियो को like करके जरूर जाए Thank you so much करके जरूर जाए